Hello Friends, मैं सुस्मा को हाड़ वेलकम टो माई चैनल Friends आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिजैन लेकर आई हूँ आज मैं आपको डिजैन बनाना सिखाऊंगी की ये डिजैन कैसे बनाया गया है फ्रेंट्स ये डिजैन देखने में जितना संदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है इस डिजैन को आप जैन स्वेटर, बच्चों के स्वेटर, लेडिज, कार्डिगन, जैकेट, गल्स, टो, फ्रो, कुर्ती, हाईने, किसी भी प्रोजक्ट पर अपलाई कर सकती है सभी प्रोजक्ट पर ये डिजैन बहुत सुन्दर लगता है इस डिजैन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर 5 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिजैन आपके प्रोजक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा 12 के मल्टीपल देखिए आप इसमें 12 फंदे गिन लेजिए फिर से 12 फिर से 12 इस तरह से 12 बारा बारा फंदे गिन दे जाएए और लाश्ट में आपके 5 फंदे होने जाएए ये डिजैन सीधी साइड से शुरू होता है और 20 सलायों में कम्प्लीट हो जाता है तो चलिए देखते हैं कि ये डिजैन कैसे बनाया गया है ये देखिए फ्रेंट्स इस डिजैन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए है 29 फंदे 12 के मल्टीपल करके और 5 फंदे एक्ष्ट्रा फंदे डालने के बाद एक सलाय सीधी साइड से और एक सलाय उल्टी साइड से इसमें मैंने उल्टी बनाई हुई है आप अपने प्रोजक्ट के हिसाब से अपना कोई भी बोर्डर बना लीजिए अकर border के बाद किसी project ले फंदे बढ़ाने हो तो आप उसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लिजिए अब यहां से design की पहली सलाई है और सीधी साइड है तो ध्यान दीजिएगा पहले हम दो फंदे इसमें उल्टे बनाएंगे estes को आप उतार भी सकती है बना भी सकती है यह आपकी अपनी मर्जी होगी तो यह देखिए यह दो फंदे हमारे उल्टे ऐसे बनेंगे अब यहां से हम design को शुरू करेंगे तो इन दो फंदे से आगे अब हम पांच फंदे और उल्टे ही बनेंगे देखिए एक दो तीन चार और यह पांच अब धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो और ये तीन धागे को अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे बनाएंगे देखिए एक दो तीन और ये चार तो ये देखिए ये पहले वाले दो फंदे छोड़ कर पांच उल्टे तीन सीधे चार उल्टे ये हमने 12 फंदे का डिजैन बनाया है अब इसी डिजैन को बार बार रिपीट करती जाएंगे तो दिखिए धागा अपनी तरफ ही है पांच फंदे उल्टे एक दो तीन चार और ये पांच धागे को पीछे करेंगे और तीन फंदे सीधे बनाएंगे एक दो ती धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे एक दो तीन और ये चार तो ये देखिए दोबारा से हमने ये 12 फंदे का डिजैन बनाया अब इसी डिजैन को आप बार बार रिपीट करते जाएंगे लास्ट में आपके तीन फंदे बच जाएंगे इनको आप उल्ट तो इस तरह से ये देखिएगा इस एक डिजैन से और इस एक डिजैन के बीच में चार फंदे इस वाले डिजैन के और पांच इस वाले डिजैन के तो टोटल नो फंदे उल्टे ऐसे आते चले जाएंगे दूसरी सलाई है और उल्टी साइड है जो फंदे सीधी साइड पर हमने उल्टे बनाई है वो हमारे यहां सीधे बनेंगे जो सीधे बनाई वो यहां उल्टे बनेंगे लेकिन यहां देखे स्टार्टिंग में दो फंदे आपके सीधी साइड से भी उल्टे बनेंगे और उल्टी साइड से भी आपके उल्टे ही बनेंगे इससे इसकी जो किनार तीन, चार, और ये पांच, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, फिर धागे को वापस पीछे करेंगे, और अब यहां नो फंदे आपके सीधे आएंगे, इस डिजैन के और इस धरवाले डिजैन के मिलाकर बीच में नो फंदे आएंगे, आठ और ये नो, नो फंदे ये सीधे बनने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे आएंगे, और आगे आपके जैसे फिर से नो सीधे आजाएंगे, तीन उल्टे आएंगे, और लास्ट में आपके देखिएगा, यहां पर एक, दो, तीन, चार, और य अब आज ये इसकी तीसरी सलाई और सीधी साइड पर, तीसरी सलाई को ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, और ये छे, छे फंदे इस तरह से हम उल्टे बनाएंगे, धागे को पिछे करेंगे, यह एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा, इन दोनों को हलका सा लूज करेंगे, आगे से सलाई डालेंगे, और दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे, धागे को अपनी तरफ ले आएंगे, और इस फंदे को हम सीधा बना देंगे, यहाँ पर जो फंदा हमने कम किया, वो जाली से बढ़ा दिया, फिर धागा अपनी तरफ करे इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे में स्लाई डालेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे जो कम किया वो जाली से बढ़ा दिया धागा अपनी तरफ करेंगे और साथ फंदे उल्टे आएंगे इधर वाले डिजैन के और इसके मिला के क्यो क्योंकि यहां भी हमें दो का एक करना है तो बीच में जो 9 थे उसमें से 7 उल्टे हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच छे और ये साथ अब देखे यहां ये उल्टे वाले फंदे कम होते जाएंगे और यहां पर ये सीधे वाले बढ़ते चले जाएंगे अब यहाँ पर ये एक उल्टा और एक सीधा इन दोनों फंदे में देखिए इस तरह से आगे से स्लाई डालेंगे और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस एक फंदे को हम ऐसे सीधा बनेंगे, फिर धागा अपनी तरफ इस सीधे फंदे को ऐसे पलट देंगे, एक और एक ये उल्टे वाला, बैक साइड से दो फंदे में स्लाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ है और दो का एक फंदा बना आपके जितने भी फंदे हों बीच में तो साथ साथ फंदे आते जाएंगे लास्ट में आपके छे फंदे होंगे इनको आप उल्टा ही बना दीजिए तो तीन सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई चोथी सलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे जहां पर जैसे दिख हो गई पांचमी सलाई है और सीधी साइड है पांचमी सलाई को आप ध्यान से देखिएगा एक दो तीन चार और ये पांच फंदे यहां पर उल्टे बनाएंगे धागे को पीछे लेकर जाएंगे ये एक फंदा उल्टा और एक सीधा इन दोनों में आगे से सलाई और दो का एक फंदा ऐसे बना देंगे धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और ये तीन फंदे अब सीधे बनेंगे देखिए एक दो और ये तीन फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को ऐसे पलट देंगे बैक साइड से दो फंदे में सलाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे धागा अपनी तरफ और पांच फंदे उल्टे एक दो तीन चार और ये पांच फिर से देखे धागे को पीछे करेंगे ये एक उल्टा और एक सीथा दोनों फंदे में आगे से स्लाइड डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे धागा अपनी त धागे को अपनी तरफ कर लेंगे इस फंदे को ऐसे पलट देंगे बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ और लास्ट के पाँच फंदे आपके उल्टे आएंगे तो पाँच सलाईयस डिजैन की कम्प्लीट हो गई और छटी सलाई उल्टी साइड पर जहां पर आपको सीधे फंदे दिखें वहां सीधे बनाईए जो उल्टे दिखें उनको उल्टा बनाईए तो यह देखिए छटी सलाई को मैंने सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए कंप्लेट कर दिया है अब आज ये इसकी सात्मी सलाई और सीधी साइट पर सात्मी सलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाएए एक, दो, तीन, चार चार फंदे इस तरह से उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे ये एक उल्टा और एक सीधा इन दोनों फंदे में आगे से सलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ कर देंगे फिर हम धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे देखिए एक और ये दो इन दोनों फंदे में भी आगे से सलाई डालेंगे और धागा अपनी तरफ है दो का एक कर देंगे देखे यहाँ पर जो फंदा हमने घटाया उसके लिए जाली यहाँ पर आ गई अब यहाँ पर जो दो का एक किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहां भी जाली से फंदा बढ़ गया फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को पलट देंगे बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को भी हम पलट देंगे, और बैक साइड से 2 फंदे का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे, धागा अपनी तरफ 3 फंदे उल्टे, 1, 2 और यह 3, फिर धागे को पिछे करेंगे, यह उल्टा और यह सीधा, इन दोनों फंदे में, आगे से स्लाइड डाल कर दो का एक फंदा बना देंगे फिर धागा अपनी तरफ और इस फंदे को हम ऐसे सीधा बनेंगे देखिए आगे से स्लाइड डाल लेंगे और दो का एक बनाते हुए अब यहाँ पर देखिए हमने जो दो काए किया उसकी जाली यहाँ पर आई और इन दो का जब हमने आगे से स्लाई डाल कर सीधा एक फंदा बनाया तो एक फंदा कम हो जाता है धागा अपनी तरफ कर देंगे और बीच वाले फंदे को हम सीधा बुन देंगे तो जाली से फंदा यहाँ बढ़ गया फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक कर देंगे जाली से फंदा बढ़ाया दो का एक करके घटा दिया इस फंदे को भी हम ऐसे पलट देंगे धागा अपनी तरफ है और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे लाश्ट में आपके चार फंदे बचेंगे इनको आप उल्टा ही बुन दीजिएगा अब आज येगा इसकी आठमी सलाई और उल्टी साइड पर जो फंदे आपको जहां पर जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए तो ये देखिए आठ सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई नोमी सलाई और सीधी साइड पर नोमी सलाई को ध्यान से देखिए पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए उसके बाद इस फंदे को भी हम ऐसे उल्टा बुन लेते हैं तो यहां पर टोटल आपके तीन फंदे उल्टे आएंगे और ये जो उल्टा फंदा है धागे को पीछे करेंगे दोनों को ऐसे लूज करेंगे सीधे और उल्टे को आगे से सलाई डाल कर इन दोनों का हम यहां एक फंदा बना देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे ये जाली और ये फंदा इन दोनों को भी हम थोड़ा सा लूज करेंगे आगे से स्लाइड डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे देखे यहाँ पर जो दो का एक किया उसके लिए हमारी ये वाली जाली आ गई अब फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और देखे ये तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे एक दो और ये तीन तो यहाँ पर जो दो का एक किया उसकी जाली यहाँ पर आ गई धागा अपनी तरफ इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे का एक फंदा बना देंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे धागे को अपनी तरफ लाएंगे एक फंदा यहां बीच में उल्टाएगा फिर से हम डिजाइन को रिपीट करेंगे एक उल्टा और एक सीधा आगे से स्लाइड डाल के इन दो का हम एक फंदा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे देखे यह जाली और यह फंदा इन दो अगे से स्लाइड डाल कर इसको हम एक फंदाय से सीधा बुन देंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और ये बीच वाले तीन फंदे सीधे एक दो और ये तीन फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे बैक साइड से दो का एक फंदा इस फंदे को पलट देंगे और बैक साइड से फिर से हम दो का एक फंदा यहां बना देंगे आपके जितने भी फंदे हो ऐसे ही डिजैन को बार बार बनाते जाईए और लाश्ट में आपके तीन फंदे होंगे इनको उल्टा बुन दीजिए नो सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई दसमी सलाई उल्टी साइड पर जहां पर आपको जैसे फंदे दिखाई दे यानि सीधे हों तो सीधे बनाईए और उल्टे हों तो उनको उल्टा बुनते हुए दसमी सलाई को कम्प्लीट कीजिए तो ये देखिए दस सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई ग्यारमी सलाई है और सीधी साइड है इसे आप ध्यान से देखिए पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाईए ये आपकी अपनी मर्जी है तो देखिए एक दो और ये तीन फंदे आपके इस तरह से स्टार्टिंग में उल्टे आएंगे धागे को पीछे करेंगे इस फंदे को हम ऐसे सीधा बना देंगे अब ये जाली और ये फंदा इन दोनों फंदे में आगे की साइड से ऐसे स्लाई डाल देंगे अब देखिए यहां पर हमने जो दो का एक किया उसके लिए धागा अपनी तरफ कर देंगे एक और ये दो इन दो फंदे का हम आगे से स्लाई डालेंगे और एक फंदा इस तरह से बना देंगे अब यहाँ पर जो दो का एक किया उसकी जाली यहाँ पर आई है अब ये वाला जो दो काई किया उसके लिए धागा अपनी तरफ करेंगे और बीच वाले फंदे को हम सीधा बुन देंगे तो यहां पर जाली आ गई फिर से देखे धागे को अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को हम ऐसे पलट देंगे और बैक साइड से दो फंदे में और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे अब इस फंदे को भी हम ऐसे ही सीधा बना देंगे तो ये देखिएगा ये स्टार्टिंग के दो फंदे छोड़ कर यहां से यहां तक हमने जो डिजैन बनाया इसी को अब हम बार बार रिपेट करते जाएंगे तो देखिए धागा अपनी तरफ एक फंदा ये उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा अब एक और ये दो इन दोनों में आगे से स्लाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक और ये दो इन दो फंदे में आगे से स्लाई डालेंगे और दो का एक फंदा बना देंगे यहां दो का एक किया उसकी ये वाली जाली है अब धागा अपनी तरफ करके इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे तो ये वाले जो दो का एक किया इसकी जाली ये है धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को हम पलट देंगे और बैक साइड से दो का एक फंदा बना देंगे अब ये जो फंदा है इसे हम ऐसे ही सीधा बनाएंगे आपके जितने भी फंदे हूँ अब यही बारा-बारा फंदे का डिजाइन बनाते जाएए और लास्ट में आपके ये तीन फंदे हैं इनको आप उल्टा भुन दीजिएगा अब हमारी ग्यारा सलाईयां कम्पलीट हो चुकी है बार्मी सलाई है और उल्टी साइड है आपको जो फंदे जैसे दिखें वैसे ही बना दीजिए तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए बार्मी सलाई को कम्पलीट कर दिया है अब आज ये इसकी तेर्वी सलाई और सीधी साइड पर, तेर्वी सलाई को ध्यान से देखिएगा, एक, दो, तीन, और ये जो सीधा फंदा है, इसे भी हम यहाँ उल्टा ही बना देंगे, तो चार हो गए, अब धागे को पिछे करेंगे, ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे चार, साथ, आठ, और ये, नो फंदे हमने सीधे बनाए, अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, और ये तीन फंदे यहाँ उल्टे आएंगे, देखिए, एक, ये सीधे वाला हो गया, गया, दो, और एक इधर से, तीन फंदे हमने ये उल्टे बनाए, अब फिरसे हम नो फं फंदे ये सीधे बनाएंगे धागा पीछे एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ और ये नो अब बीज में आपके इसी तरह से तीन तीन उल्टे बनते जाएंगे और लास्ट में देखिए एक दो तीन और ये चार फंदे आपके उल्टे आजाएंगे तेरा सलाईयां डिजैन की कम्प्लीट हो गई चोद्वी सलाई उल्टी साइड से यहां पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे ही बनाने हैं तो देखे थोड़ा सा बता देती हूँ दो फंदे ये उल्टे धागा पीछे करेंगे एक और इस हमने उल्टा बुन दिया तो ये इधर सीधा हो जाएगा दो फंदे यहां सीधे आ गए धागा अपनी तरफ करेंगे नो फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये हमारे यहां नो फंदे उल्टे आएंगे तो आठ बन चुके और ये नो मा अब धागा हमने यहां से उल्टा बनाया था तो इसको हम सीधा बनेंगे एक दो और ये यहां से भी तीन अब जितने फंदे इधर से उल्टे बनते जाएंगे वो इधर हमारे सीधे बनते चले जाएंगे फिर से हम नो फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तीन जार पांच छे साथ आठ और ये 9, बीच बीच में आपके 3-3 फंदे सीधे आते जाएंगे और कोने पे और यहां लाश्ट में आपके ये 2 फंदे आएंगे देखे एक और ये 2, और ये जो 2 फंदे हैं इनको हमने दोनों साइड से ही उल्टा बनाया है 14 सलाईया डिजैन की कंप्लीट हो गई 15 में सलाई है और सीधी साइड है इनको ध्यान से देखिए एक, दो, तीन, चार अब ये वाला जो सीधा फंदा है इसको हम उल्टा बुन देंगे फिर धागे को पीछे करेंगे और साथ फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और ये साथ फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यहां पांच फंदे उल्टे आएंगे एक, दो, तीन, चार, और ये पांच धागा पीछे और साथ फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और ये हमारा साथ आपकी जितने भी फंदे हैं पूरी सलाई में आपका डिजैन ऐसे ही रिपेट होगा अब देखें ये जो सीधा है इसको हम यहां उल्टा कर देंगे और ये लास्ट वाले भी चार फंदे हम उल्टे ही बुन देंगे पंदरा सलाई यां डिजैन की कमप्लेट हो गई सोलमी सलाई पर जो फंदे यहां उल्टे बनाए वो यहां सीधे बनेंगे जो इधर सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे तो ये देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बनाते हुए सोलमी सलाई कमप्लेट हो गई सत्तरमी सलाई है और सीधी साइड है सत्तरमी सलाई को आप देखिएगा पहले फंदे को उतारिये या उल्टा बनाएए एक, दो, तीन, चार, पांच अब ये वाला जो सीधा है इसे भी हम उल्टा ही बुन देंगे तो छे फंदे आपके उल्टे हो जाएंगे तीन फंदे ये आपके यहाँ पर पांच आएंगे देखिए एक इधर से कम हो गया साथ में से एक इधर से होगा तो पांच सीधी आएंगे एक, दो, तीन, च्यार और ये पांच फंदे आपके ये सीधी हो गए धागा अपनी तरफ करेंगे देखिए एक, दो, तीन, च्यार, पांच, छै और इस सीधी वाले को उल्टा बुन देंगे तो टोटल आपके बीच में साथ फंदे उल्टे हो गए फिर धागा पीछे करेंगे और 5 फंदे हम ये सीधे बनाएंगे तो पूरी सलाई को आपने अब ऐसे ही बनाती जाना है बीच बीच में आपके इसी तरह से 7-7 फंदे बनेंगे 5-5 आपके सीधे होते चले जाएंगे और लास्ट में देखे इस सीधे वाले को ऐसे उल्टा करे हैंगे एक दो तीन चार पांच और ये छह फंदे उल्टे आएंगे सत्रस लाईयां डिजैन की कंप्लेट हो गई अठार वी सलाई पर आपको जो फंदे जैसे नजराएं बना दीजिए तो ये देखिए अठारा सलाईयां डिजैन की कंप्लेट हो गई उननीसमी सलाई है और इसकी ये सीधी साइड है तो 19 मिसलाई पर देखिए एक दो तीन चार पांच छे और इस सीधे वाले को उल्टा बुन देंगे तो टोटल साथ फंदे यहां उल्टे आ गए धागा पीछे तीन फंदे ये सीधे आ गए फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इस सीधे वाले को उल् च्यार पांच छे शाथ आठ और ये नो नो फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे और तीन फंदे हम ये सीधे बनाएंगे बीच-बीच में ऐसे ही आपके नो नो फंदे उल्टे बनते चले जाएंगे लाश्ट में देखिए इस सीधे वाले को उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और ये साथ फंदे आपके उल्टे आ जाएंगे बीसमी सलाई उल्टी साइड पर आपको जो फंदे जहां पर जैसे दीखें बना दीजिए देखिए फ्रेंट्स इस तरह से बीस सलाईों में ये डिजैन ओवर हो जाता है अब आगे इन्हीं बीस बीस सलाईों को ही बार बार रिपिट करते जाना है जैसे हमने यहां से इसकी पहली सलाई बनाई थी सेम टू सेम अब आप इसकी यहां से स्टार्टिंग कर सकती हैं जब आप बार बार इन्हीं बीस बीस सलाईों को रिपिट करेंगी तो ये देखिए इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका ये डिजैन बनता चला जाएगा तो ये डिजैन पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने सभी प्रेंट्स ग्रूप में इसे शेर कीजिए चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज